पुलवामा हमले में 40 जवान शहीद हुए थे। शहीदों पर अर्नब गोस्वामी द्वारा कुछ आपत्तिजनक बातें चैटिंग द्वारा किए जाने का मामला पुलिस के सामने उजागर हुआ है। इस बात को लेकर राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की ओर से सक्करदरा चौक में तीव्र आंदोलन किया गया। इस मौके पर सैकड़ों कार्यकर्ता मौजूद थे।
टीआरपी घोटाले में पुलिस ने अब तक बार्क के पूर्व चीफ ऑफिसर पार्थ दास गुप्ता को गिरफ्तार किया है। इस बीच पुलिस ने इस घटना में जांच की तो उन्हें पार्थ दास गुप्ता और अर्नब गोस्वामी के बीच हुई चैटिंग संभाषण की क्लिपिंग से खलबली मची है। दोनों के बीच हुई चैटिंग में अर्नब गोस्वामी द्वारा कुछ आपत्तिजनक बातें देश के जवानों के बारे में लिखी थी, जिसका विरोध करते हुए nagpur के सक्करदरा चौक में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के सैकड़ों कार्यकर्ताओं ने जमकर नारेबाजी की। इस दौरान राष्ट्रवादी के कार्यकर्ताओं ने सक्करदरा के पीआई सत्यवान माने इन्हें ज्ञापन दिया और अर्नब गोस्वामी के खिलाफ शिकायत की। राष्ट्रवादी के कार्यकर्ताओं ने गोस्वामी के पोस्टर पर लात मारकर, चप्पल मारकर अपना गुस्सा उतारा। इस मौके पर राष्ट्रवादी के नेता अनिल अहिरकर और पदाधिकारी श्रीकांत शिवनकर ने जानकारी दी।
आप देख सकते हैं कि इस समय में राष्ट्रवादी कांग्रेस के तमाम पदाधिकारी और नेताओं ने सक्करदरा के पुलिस निरीक्षक सत्यवान माने सर को एक ज्ञापन दिया है। उनसे जानना चाहिए, माने साहब, ये किस प्रकार का ज्ञापन था, क्या कहोगे आप,
इसमें अर्नब गोस्वामी जी ने, पत्रकार जो है, उन्होंने इसके खिलाफ जो भड़काऊ ये किया था, वक्तव्य किया था, इसके बारे में सभी राष्ट्रीय कांग्रेस के पदाधिकारी इन्होंने यहाँ पे उनके ऊपर कार्रवाई करने के लिए हम लोगों हमारे पास निवेदन दिया है। उसके ऊपर हम लोग उचित कार्रवाई करेंगे।
किस प्रकार की कार्रवाई करने वाले हो आप,
इसमें सब जगह पे ये हो रहा है, तो इसमें हम लोग ऊपर बात करके जो भी जैसा गुना दाखिल होता है, जो भी जिस हिसाब से फिर कार्रवाई करें।
क्या होम मिनिस्टर को इसके बारे में अवगत कराओगे?
तो जो कानून में लिखा है वो हिसाब से हमारा सीपी सर तक जाएगा वो, और इसमें से हम लोग अवगत करके कार्रवाई करने की ये करेंगे।
अर्णब गोस्वामी के खिलाफ पूरे देश में एक आंदोलन सा जारी है। इसी क्रम में nagpur के सक्करदरा चौक में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की ओर से अर्णब गोस्वामी और पार्थ दास गुप्ता इनके लिए आंदोलन किया जा रहा है। हम आपको बता दें कि 14 फरवरी 2019 को जिस प्रकार से पुलवामा में जो हमला हुआ था, जिसके चलते 40 जवान को शहादत मिली थी, जो शहीद हुए थे, उनके ऊपर में अर्णब गोस्वामी ने अपना आनंद व्यक्त किया था। इस बात को लेकर देशवासियों में काफी विरोध जताया जा रहा है और इस बात को लेकर पूरे देश में आंदोलन भी किया जा रहा है। इस समय में हम सक्करदरा चौक के उस ब्रिज के नीचे में है, जहां राष्ट्रवादी कांग्रेस के ये तमाम अधिकारी, पदाधिकारी और कार्यकर्ता यहां पे आंदोलन करते हुए नजर आ रहे हैं। हम सीधा रुख करना चाहेंगे अनिल अहिरकर, जो कि राष्ट्रवादी के नेता है, उनसे बात करना चाहेंगे। अनिल जी, ये बताएं कि जिस तरह से आज ये आंदोलन किया जा रहा है, ये करने के पीछे का उद्देश्य क्या है?
ये खुलकर सामने आ गया है। भाजपा सरकार ने अर्णव जैसे पत्रकार को हाथ में लेकर पूरे पूरे राष्ट्र की, पूरे देश की लोकशाही को धोखा निर्माण करने की वजह जो है वो भाजपा सरकार है। कल आप एनडीटीवी में देख रहे थे, इन्होंने जैसे चैनल को एक साइड करके खरीदने का जो धंधा किया है, अपना टीआरपी बढ़ाने के लिए जो झूठी रिश्वत देके जो डिपार्टमेंट डिवीजन रहता है उसको खरीदने की कोशिश की है, ये सब इसमें साबित होता है क्या मोदी जी ये चाहते हैं कि सारे चैनल वाले सिर्फ हम उनकी ही बात बताएं। यहाँ तक तो ठीक था, यहाँ तक तो ठीक था, लेकिन रक्षा से संबंधित पुलवामा और बालाकोट में जो इन्होंने अटैक किए, उसमें भी इसको 3 दिन पहले जो चीज़ पीएम को मालूम रहती है और रक्षा मंत्री को ही मालूम होनी चाहिए, वो इस तक कैसे पहुंची? इसका मतलब ये है क्या इसने देश के साथ में बहुत बड़ा साजिश और धोखेबाजी इसने की है। ऐसे अर्णब गोस्वामी को फांसी पर ही लटका देना चाहिए, क्योंकि हमारे यहाँ के मुख्यमंत्री को ए उद्धव, हमारे होम मिनिस्टर को बोलता है अनिल, ये तरीका है, ये पत्रकारिता का तरीका है? बिल्कुल नहीं है। और ऐसे मगरूर इंसान को जहाँ भी सजा नहीं देंगी तो ये आम जनता खड़ी है, आप तैयार हो सजा देने के लिए? उसको यहाँ लाओ, उसको साले को जूते मार मार के जनता मारेगी, क्योंकि इस प्रकार की पत्रकारिता करने से सारा पत्रकार समाज जो है वो बदनाम हो रहा है। और ये आंदोलन के लिए हमारे इस विभाग के अध्यक्ष अशोक काटले जी, और हमारे शहर के उपाध्यक्ष श्रीकांत शिवनकर जी जो प्रवक्ता भी है, इन्होंने अपने पूरे सहकारियों के साथ में किया हुआ है।
तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे तमाम आंदोलनकारी यहाँ पे मौजूद है। इस समय में श्रीकांत सावरकर भी हमारे साथ में है, उनसे शिवनकर भी हमारे साथ में, उनसे भी जानना चाहेंगे। श्रीकांत, ये बताइए कि जिस तरह से यह आंदोलन किया जा रहा है, इसका कितना फायदा आपके पार्टी को होने जा रहा है?
देखिए, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की तरफ से जो भी आंदोलन किए जाते हैं वो देश हित के संबंधित होते हैं और सामाजिक मुद्दों से जुड़े हुए आंदोलन होते हैं। पार्टी के फायदे के लिए आज तक ऐसा कोई आंदोलन नहीं हुआ और हम लोग रास्ते पे नहीं उतरे। आज ये देश की रक्षा का सवाल है, इसलिए हम लोग यहाँ पर उतरे हैं। जहाँ तक बात हमारी सैनिकों की शहादत की है, ऐसे सैनिकों की शहादत के ऊपर में अपना चैनल का टीआरपी बढ़ाना और इस संदर्भ में ऐसे घृणित काम देश के रक्षा के संबंधित करना, इसके लिए आज राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी अर्णब गोस्वामी पे देशद्रोह का मामला लगाने के लिए सक्करदरा पुलिस स्टेशन में आज तकरार देने जा रही है। और इस संदर्भ में आज हमारे शहर अध्यक्ष कंप्लेंट करके एफआईआर दर्ज करने की मांग को लेकर लड़ रहे हैं।
आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अर्णब गोस्वामी का एक पोस्टर भी लगाया गया है जिसके ऊपर में कुछ लिखा गया है। आइए आपसे ये देखते हैं। आप बताइए, जो पोस्टर आप पकड़ के हो, क्या कहना चाहोगे?
मेरी तमाम युवाओं के तरफ से आदरणीय पंतप्रधान माननीय नरेंद्र मोदी जी को सवाल है कि वो हमेशा कहते हैं कि 56 इंच का सीना है, 56 इंच का सीना है। तो अगर 56 इंच का सीना आदरणीय नरेंद्र मोदी साहब का है और भारतीय जनता पार्टी का है और केंद्र सरकार का है, तो जो जवान शहीद हुए हैं उस जवान को श्रद्धांजलि के तौर पर उन्होंने इस भड़वे अर्णब गोस्वामी को सजा देकर ये दिखा देना चाहिए कि सही में नरेंद्र
अर्णब गोस्वामी का ये इस तरह से जो पुरजोर विरोध किया जा रहा है और चप्पल मार के इन लोगों ने ये आंदोलन को पूरा किया गया। अब देखना ये होगा कि सरकार इसके लिए क्या करती है। और जिस प्रकार से अर्णब गोस्वामी एक बहुत ही जिम्मेदाराना ऐसे एक मीडिया के डायरेक्टर है, इस तरह की उनकी ये बात कहीं ना कहीं पूरे देशवासियों को नागवार गुजरी है। ऐसे में एक सोचने वाली बात है, क्योंकि मीडिया ये लोकतंत्र का वो आधार स्तंभ है जो इस देश की जनता के लिए कामकाज करता है। देश के सीमाओं पर लड़ने वाला जवान और आम आदमी, आम जनता, ये उतनी ही सैल्यूटेबल है जितने की हर कोई होता है। लेकिन देश के जवानों के जो तौहीन की गई है उससे ये तमाम तमाम लोग नाराज हैं। ऐसे में अर्णब गोस्वामी ने इससे सीख लेना चाहिए और इस तरह के कामकाज नहीं करना चाहिए। ये तमाम शहर की, पूरे देश की जनता चाहती है। सक्करदरा चौक से कैमरा संजय मीरा, INBCN news, Nagpur.